Good evening. LATEST UPDATE और गुड न्यूज़ ये है कि भारतीय रेलवे 12 अगस्त के बाद और ज़्यादा ट्रेनें चलाने की तैयारी में है। दरअसल इस समय जितनी ट्रेनें चल रही हैं उनमें स्थिति ये है कि कंफर्म सीटें नहीं मिल पा रही हैं, ट्रेनें पूरी तरह से फुल हैं। तो ऐसी स्थिति में भारतीय रेलवे कुछ और नई ट्रेनों को चलाने के बारे में विचार कर रहा है। तो आइए जानते हैं इसके बारे में विस्तार से। लेकिन अगर आप मेरे चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ताकि इसी तरह की LATEST UPDATES, नई नई जानकारियाँ आपको मिलती रहें। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। तो आपको बता दें कि कोविड स्पेशल चल रही ट्रेनों की संख्या 12 अगस्त के बाद बढ़ने वाली है। फ़िलहाल पाँच ट्रेनों के अलावा वाराणसी से विभिन्न रूटों पर बंद चल रही ट्रेनें चल सकती हैं, जिसमें वाराणसी से ग्वालियर के बीच चलने वाली बुंदेलखंड एक्सप्रेस, वाराणसी से राजस्थान को चलने वाली मरुधर एक्सप्रेस के चलाने की योजना है। कुछ पैसेंजर ट्रेनों के शुरू होने की भी उम्मीद है। पैसेंजर ट्रेनों को चेयर कार की तरह आरक्षण दिया जाएगा ताकि पंद्रह रुपये अतिरिक्त शुल्क लेकर प्रत्येक यात्री को सोशल डिस्टेंसिंग के साथ बैठने के लिए सीट मिल सके। तो इसके संचालन के लिए मंडल रेल प्रशासन तैयार है। बोर्ड से अनुमति मिलते ही इस गाड़ी में बुकिंग शुरू हो जाएगी। आपको बता दें कि कोरोना महामारी के चलते रेलवे ने 23 मार्च से ट्रेनों का संचालन बंद कर रखा है। यात्रियों को राहत देने के लिए देश भर में 12 मई से अप और डाउन की 14 राजधानी स्पेशल और 1 जून से 200 स्पेशल एक्सप्रेस ट्रेनों का संचालन शुरू किया गया था। इसमें वाराणसी से पाँच ट्रेनें शुरू हो रही हैं और आधा दर्जन से अधिक पासिंग ट्रेनें भी हैं। तो ये थी ट्रेनों के संबंध में LATEST UPDATE, नवीनतम जानकारी। 12 अगस्त से कुछ और नई ट्रेनें आपके लिए उपलब्ध हो जाएंगी, जिससे आपको आने जाने में सुविधा होगी और जो टिकट को लेकर के, आरक्षण को लेकर के, आरक्षित सीटों को लेकर के मारामारी है, उसमें कुछ हद तक कमी आने की संभावना थी। तो वीडियो अच्छा लगे तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। Okay, thank you.